हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब बहुत ही अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। आज के वीडियो में हम लोग चर्चा करने वाले हैं ek desh ek chunav के बारे में। ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है राजनीतिक में। तो यह ek desh ek chunav होता क्या है, ek desh ek, ek chunav का इतिहास क्या है, ठीक है, भारत में, और इसके क्या फ़ायदे होते हैं और क्या नुकसान होते हैं, ये सभी चीज़ें हम लोग आज के वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और अच्छे से समझने का प्रयास कीजिएगा। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि मैंने टॉपिक भी बना दिया है कि हम लोग इस वीडियो में क्या-क्या पढ़ेंगे। चलिए एक बार मैं आपको बता देता हूँ। इसमें हम लोग पढ़ेंगे ek desh ek chunav kya hai, फिर हम लोग पढ़ेंगे इसके अर्थ के बारे में, फिर हम लोग ek desh ek chunav का इतिहास के बारे में जानेंगे कि भारत में इसका इतिहास क्या रहा है। इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे ek desh ek chunav के क्या फ़ायदे होते हैं और इसके क्या नुकसान होते हैं। तो चलिए अब हम लोग वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, किसी जो है जीवंत लोकतंत्र के लिए निष्पक्ष एवं पारदर्शी चुनाव एक आवश्यक प्रक्रिया होती है, लेकिन भारत जैसे विश्व के विशाल लोकतांत्रिक देश में लोकसभा, विधानसभाओं, स्थानीय निकायों के चुनाव जो है निरंतर होने से देश हमेशा चुनावी मोड में रहता है, जिससे सरकारों द्वारा नीति निर्णय न ले पाने की वजह से विकास प्रभावित होता है। साथ ही देश पर आर्थिक बोझ बना रहता है। इससे निजात दिलाने के लिए भारत में ek desh ek chunav की धारणा विचाराधीन है। अब समझिए कि ek desh ek chunav होता क्या है। हम लोग भारत में रहते हैं, ठीक है। अब भारत में क्या होता है कि एक लोकसभा चुनाव होता है और एक राज्यसभा चुनाव होता है और एक क्षेत्रीय चुनाव होते हैं, ठीक है, जो मुखिया वगैरह, जो वार्ड वगैरह, ठीक है, ये सभी बनते हैं, जिला परिषद, ये सभी। तो ये तीन तरह के चुनाव हमारे देश में होते हैं। अब थोड़ा सोच के देखिए कि ये जो चुनाव है लोकसभा वाला, ये होता है 2020 में। मैं एग्जाम्पल दे करके बता रहा हूँ, ठीक है, ऐसा हुआ नहीं है, बस आप लोग थोड़ा सा समझाने के लिए मैं आपको बता रहा हूँ। तो मान लीजिए कि ये हुआ 2020 में। अब जो राज्यसभा चुनाव है ये होगा 2022 में, ठीक है। और फिर मान लीजिए कि स्थानीय चुनाव होगा 2024 में, ठीक, अब समझिए, जो लोकसभा का चुनाव हुआ 2020 में, ये दो दो साल के अंतराल पर होगा। अब देश में क्या होगा कि सबको तो लगेगा कि अरे दो साल बाद चुनाव होने वाला है, ठीक है, तो ज़्यादा जो लोकसभा वाली सरकार है, जो आ, जो क्या उसको कहें, ऊपर की जो सरकार है, वो ज़्यादा नीति निर्माण, ज़्यादा कार्य नहीं कर पाएगी। क्यों? क्योंकि वो कुछ काम करेगी और लागू करेगी, उसके जस्ट दो साल बाद तुरंत दूसरा चुनाव हो जाएगा, फिर दूसरी जो है नीचे की सरकार आ जाएगी, राज्य सरकार जो है, ठीक है, राज्यसभा में दूसरे लोग आ जाएंगे, तो फिर से दिक्कत। और वो भी क्या होगा, राज्य सरकार अगर कुछ नियम कानून लगाता है तो दो साल बाद फिर ये जो है स्थानीय सरकार सरकार बदल जाएगी, ठीक है, क्षेत्रीय सरकार बदल जाएगी, जो नीचे के जो मुखिया सरपंच वगैरह हैं, जिला पार्षद, ठीक है, ये सभी बदल जाएंगे, तो फिर क्या फ़ायदा, फिर से उनको बताना पड़ेगा भाई कि ऐसे ऐसे नीति निर्माण लागू हुआ था, ये हुआ था। तो इन सभी और जो है चुनाव में बहुत सारे खर्चे भी होंगे, ठीक है, अलग अलग। तो इन सभी से बचने के लिए भारत में क्या किया जाता है कि लोकसभा चुनाव, राज्यसभा चुनाव और क्षेत्रीय चुनाव, ये सभी तीनों को एक साथ करा दिया जाता है। अभी चुनाव कब होगा? 2024 में, ठीक है। एक हम लोगों को पता है, ठीक है, एक फिक्स टाइम पता है कि हम 2024 में चुनाव होगा तीनों का, फिर 2024 के पाँच साल बाद फिर होगा, ठीक है, फिर उसके पाँच साल बाद होगा सबका चुनाव। इस तरह से फिक्स रहेगा और चुनाव एक साथ होगा तो सरकार का पैसा भी बचेगा, चुनाव कराने में जो पैसा लगता है वो सभी बचेगा, क्योंकि चुनाव एक साथ होगा तो एक ही साल में सब कंप्लीट। अगर हर साल चुनाव होते रहे या दो दो साल पर चुनाव होते रहे तब दो दो साल पर खर्चा उतना ही होता रहेगा, ठीक है। तो इस तरह से भारत में ek desh ek chunav की प्रक्रिया अपनाई जाती है। तो अब आप समझ गए होंगे कि ek desh ek chunav क्या होता है, यानी एक देश में जितनी भी स्तर की सरकारें हैं सबका चुनाव एक साथ ही करा देना, इसी को ek desh ek chunav कहा जाता है। इसका अर्थ भी थोड़ा सा समझ लीजिए, ठीक है, जस्ट लिखा हुआ था तो मैं बता दे रहा हूँ। एक राष्ट्र एक चुनाव की धारणा से आशय होता है देश में लोकसभा तथा राज्यसभा की विधानसभाओं के चुनाव एक साथ कराने से, यानी इसके अंतर्गत प्रायः पंचायत तथा नगरीय निकाय के चुनाव को सम्मिलित नहीं किया जाता है। यानी जो लोकसभा है, ek desh ek chunav में क्या शामिल किया जाता है? जो लोकसभा है और जो राज्यसभा है, इन दोनों का चुनाव एक साथ करवाती है और क्षेत्रीय चुनाव हालांकि इसमें शामिल नहीं किया जाता है। जो जैसे मुखिया सरपंच वगैरह जो होते हैं, पंचायती चुनाव जो होते हैं, ये सभी इसमें शामिल नहीं किया जाता है क्योंकि इसमें खर्चा वगैरह कम होता है। तो ये आप अब समझ गए होंगे। अब ek desh ek chunav का इतिहास क्या है? देखिए, भारत में ek desh ek chunav का जो विचार है वो नया नहीं है, बल्कि पहले से भी अपनाया जा रहा है। देश के प्रारंभिक चार आम चुनाव एक साथ हो चुके हैं, जैसे उन्नीस सौ बावन का चुनाव, उन्नीस सौ सत्तावन का, उन्नीस सौ बासठ और उन्नीस सौ सड़सठ में। तो इसमें क्या हुआ कि लोकसभा और राज्यसभा दोनों की चुनाव एक साथ करवा दिए गए थे। इसके बाद कुछ राज्यों की विधानसभाएं बीच में ही भंग हो गई थी, तो इसके कारण जो है बीच में कुछ कुछ चुनाव करने पड़े थे। तो इस तरह से ek desh ek chunav की प्रक्रिया अपनाई गई, तो उससे जो है चुनाव का सिलसिला भी थोड़ा कम हो गया। अब एक साथ चुनाव कराने का विस्तृत विचार 1999 में प्रकाशित विधि आयोग की 170वीं रिपोर्ट में दिया गया था। ठीक है, कब दिया गया था? 1999 में 170वीं रिपोर्ट में। वर्तमान की एनडीए सरकार के एजेंडों में भी इसे शामिल किया गया है। वर्तमान में प्रधानमंत्री माननीय श्री नरेंद्र मोदी जी ने इसका समर्थन करते हुए कहा है कि चुनाव एक त्यौहार की तरह होना चाहिए। अब ek desh ek chunav अगर हम करवाते हैं तो उसके क्या-क्या फ़ायदे होंगे, ठीक है, क्या-क्या फ़ायदे होंगे इसके बारे में चलिए जानते हैं। देखिए, पहला फ़ायदा तो ये होगा कि एक जो है चुनावी जो खर्च है वो एक चौथाई ही खर्च होगा। ठीक है, मतलब सब चुनाव अगर एक साथ करवा दें तो खर्चा बहुत ही कम होगा। जो खर्चा अलग-अलग चुनाव करवाने में होगा उसका चौथा भाग ही खर्चा होगा एक साथ चुनाव करवाने में। दूसरा फायदा यह है कि चुनाव के लिए बार-बार आचार संहिता लागू नहीं करना पड़ेगा, ठीक है, जिससे काम भी प्रभावित नहीं होंगे, ये भी एक महत्वपूर्ण फायदा है। उसके बाद है कि सरकारी कर्मचारी तथा सुरक्षा बलों को चुनाव के लिए बार-बार तैनात नहीं करना पड़ेगा। और अगला है कि इससे काले धन तथा भ्रष्टाचार पर लोक रोक लगाने में मदद मिलेगी। अगला फायदा है कि मतदाता सरकार की नीतियों तथा कार्यक्रमों को राज्य एवं केंद्र दोनों स्तरों पर परख सकेंगे।
अब ek desh ek chunav ke nuksan क्या होंगे ये भी जान लीजिए, क्योंकि जिस चीज़ का फायदा होता है उस चीज़ का नुकसान भी होता है। तो अब देखिए, राज्य विधानसभाओं के कार्यकाल को जो राज्यसभा विधान सॉरी राज्य विधानसभाओं के कार्यकाल को लोकसभा के साथ करने के लिए विधानसभाओं के कार्यकाल घटाने तथा बढ़ाने होंगे, जो देश के संघीय ढांचे के खिलाफ है। अगला नुकसान होगा कि संविधान में ऐसा प्रावधान नहीं किया गया है, इसलिए ऐसा करना संविधान की मूल भावना के विरुद्ध है। मतलब संविधान में लिखा नहीं गया है, लेकिन फिर भी यह विचार जो है काफ़ी अच्छा है, इसलिए हो सकता है। एक साथ चुनाव कराने के लिए संविधान के अनुच्छेद तिरासी, नवासी, एक सौ बहत्तर, दो सौ पचहत्तर और तीन सौ छप्पन में संशोधन करना पड़ेगा, जिसके लिए दो तिहाई से अधिक राज्यों का अनुमोदन आवश्यक होगा। इसके लिए जनप्रतिनिधित्व कानून उन्नीस सौ इक्यावन में संशोधन करके धारा दो में एक साथ चुनाव की परिभाषा जोड़नी पड़ेगी। तो ये सभी कार्य करने पड़ेंगे ek desh ek chunav को लागू करने में। फिर है कि बीच में लोकसभा तथा विधानसभाओं के भंग होने से मध्यावधि चुनाव के कारण एक साथ चुनाव कराना संभव नहीं होगा। हाँ, ये बात भी सही है, क्योंकि कोई भी जो सरकार आती है वो पाँच साल के लिए आती है। तो अगर कोई सरकार पाँच साल के लिए चुनी गई अभी और जो है बीच में ही भंग हो गई, तो जो सरकार आएगी, ठीक है, बीच में जो सरकार दूसरी सरकार आएगी उसका भी पाँच साल चलेगा। तो इस तरह से जो है आगे टोटल मिला करके साढ़े सात साल हो जाएगा। तो इस तरह से जो है थोड़ा सा एक साथ चुनाव करा पाना मुश्किल हो जाएगा। एक साथ चुनाव होने से राष्ट्रीय मुद्दों के बागे क्षेत्रीय मुद्दे छोटे जुड़ सकते हैं। आ, ये क्या था, अगला चलिए जानते हैं। एक साथ चुनाव कराने के लिए बड़ी मात्रा में ईवीएम की आवश्यकता होगी और अधिक संख्या में सरकारी कर्मचारियों तथा सुरक्षा बलों की तैनाती करनी पड़ेगी। तो इस प्रकार एक राष्ट्र एक चुनाव के विचार को देश में अमली जामा पहनाना एक चुनौतीपूर्ण कार्य है। या तथापि जिस तरीके से देश में ek desh एक कर, ek desh एक समान कार्ड की व्यवस्था लागू की गई है, उसी तरीके से एक राष्ट्र और एक चुनाव की धारणा को लागू करना देश के लिए हितकर होगा। इसके लिए दृढ़ राजनीतिक इच्छा शक्ति, राजनीतिक दलों तथा जनता के समर्थन की आवश्यकता है।
तो ये आप लोग समझ गए होंगे कि ek desh ek chunav कराने से क्या फ़ायदा होगा और क्या नुकसान होगा और इससे देश पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो उम्मीद है आपको कि अच्छे से समझ में आया होगा, वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर करना और चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। कोई कन्फ्यूज़न है तो आप कमेंट कर सकते हैं, जल्द ही जवाब दिया जाएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।